हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम कर रहे हैं एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर टू। तो इसमें लिखा है solve the problems given in example one. निकालते हैं कौन सी प्रॉब्लम्स हैं। ओके, तो दो प्रॉब्लम है इसके अंदर। John and Jeevanti together have 45 marbles, दोनों के पास कुल मिलाकर 45 मार्बल्स हैं, ठीक है। तो कभी भी ऐसा केस हो जहां पर सम दे रखा है, दोनों के पास जितनी चीज़ें हैं उसका सम दे रखा है, तो पहले जो जॉन के पास हैं मार्बल्स उसको एक्स मान लेते हैं, ठीक है, और जो जीवंती के पास मार्बल्स हैं उसका क्या करना है, जो टोटल दिया है 45 उसमें से जॉन के पास जितने मार्बल्स हैं वो माइनस कर दीजिए। तो ये है इसकी टेक्निक। तो आपको एक्स वाई अज्यूम करने की ज़रूरत नहीं है। जॉन के पास एक्स मार्बल है, जीवंती के पास 45 माइनस एक्स है। आप सोचिए आपके और मेरे पास मिलाकर ट्वेंटी रुपीज़ हैं, आपके और मेरे पास मिलाकर ट्वेंटी रुपीज़ हैं, ठीक है। मेरे पास फिफ्टीन रुपीज़ हैं, पंद्रह रुपये हैं, हम्म, तो आपके पास कितने होंगे, ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन, फाइव रुपीज़ होंगे। वही तरीका है। जॉन के पास अगर एक्स रुपये हैं तो फोर्टी फाइव माइनस एक्स रुपये जीवंती के पास होंगे, अगर रुपये वाला क्वेश्चन होता। अभी मार्बल्स हैं तो टोटल 45 मार्बल्स में से जॉन के मार्बल्स माइनस कर दीजिए, जीवंती के पास जितने मार्बल्स हैं बच जाएंगे। हो गया, ये तो स्टार्टिंग हो गई। तो यही क्वेश्चन की स्टार्टिंग है, जॉन के पास एक्स और जीवंती के पास 45 माइनस एक्स। आगे क्या कहते हैं जी, ये कहते हैं both of them lost five marbles, दोनों ने पांच पांच मार्बल्स खो दिए। तो एक्स के पास जितने थे उसमें से पांच कम हो गए, तो अब अब जॉन के पास बचे x minus five. The number of marbles left with John when he lost five marbles, x minus five. Jeevanti के पास भी पांच गुम गए, तो फोर्टी फाइव माइनस एक्स में पांच माइनस कर देना है, तो बचेंगे फोर्टी माइनस एक्स। बात समझ आ गई। दोनों के पास अब कितने मार्बल बच गए, x minus five and forty minus x. आगे product of number of marbles they now have is one hundred twenty four, यानी कि अब जो बचे हैं उनको मल्टीप्लाई करके 124 लाना है, दिया गया है। We would like to find out how many marbles they had to start with, शुरुआत में उनके पास कितने मार्बल थे। तो अभी क्या करना है, प्रोडक्ट बोला ना उसने, तो जितने अभी जॉन के पास बचे हैं और जीवंती के पास बचे हैं, इन मार्बल्स को मल्टीप्लाई करना है और ये 124 के बराबर गिवन है, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले x को 40 से, 40x, और फिर इसी x को माइनस एक्स से, तो x into minus x कितना हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो पहले x को दोनों से कर ले, अब minus five into forty minus two hundred, और इसी माइनस फाइव को माइनस एक्स से plus five equal to one twenty.
तो अब क्या करना है, माइनस एक्स स्क्वायर को उस साइड भेज दो राइट साइड में, तो उधर जाके वो बन जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर। एक्चुअली क्या है कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट हम चाहते हैं पॉजिटिव रहे, सॉल्व करने में ईजी रहता है। तो यहाँ पर forty x plus five x, forty five x था, उसको भी राइट में भेज दो। तो फोर्टी फाइव एक्स को राइट में भेजोगे तो आएगा माइनस फोर्टी फाइव एक्स, ठीक है। और फिर जो ये माइनस टू हंड्रेड है ना लेफ्ट में, इसको भी राइट में भेज दो। माइनस टू हंड्रेड को राइट में भेजा तो plus two hundred plus one twenty five, दोनों प्लस हैं, हो गया थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। और बेटे जी ये इक्वल आ गया ज़ीरो के, क्वाड्रेटिक बन गई आपकी। और अब हमारा फोकस है इस बात पे कि फैक्टर्स क्या होंगे। तो वही पुराना तरीका है, यहाँ तो स्ट्रेट फॉरवर्ड कर दिया गया है। तो ए की वैल्यू है वन और सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू है थ्री ट्वेंटी फोर। तो A into C, A into C three twenty four है, थ्री ट्वेंटी फोर के आपको फैक्टर्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है। लिख देते हैं थ्री ट्वेंटी फोर और इसके फैक्टर्स हमको बनाने हैं। थ्री ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स आप बना के देखिए प्रॉपरली, मैं आपकी हेल्प करता हूँ यहाँ पर। ये नाइन से डिवाइड होता है बेटे, नाइन से डिवाइड होता है, कैसे देखिए, four plus two six, six plus three nine, सीधा ही दिख के पता चलता है। अगर sum of the digits nine है तो नंबर नाइन से डिवाइड होता है, ठीक है। तो मैंने नाइन से डिवाइड किया इसको, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, और जो पाँच रिमाइंडर है वो फाइव के पास गया फिफ्टी फोर, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर। तो अभी फैक्टर है नाइन थर्टी सिक्स। क्या नाइन थर्टी सिक्स के जुड़ने से फोर्टी फाइव बनता है? हंड्रेड परसेंट बनता है। देखो nine plus thirty six forty five, plus पर माइनस फोर्टी फाइव नहीं बनता, प्लस का फोर्टी फाइव बनता है। तो फिर फैक्टर नाइन थर्टी सिक्स नहीं लेंगे, minus nine minus thirty six लेंगे, ठीक है। तो अगर यहाँ प्लस फोर्टी फाइव होता तो फैक्टर होते हैं nine x plus thirty six x, पर माइनस फोर्टी फाइव है तो minus nine x minus thirty six x हो गया। क्लियर हो गया। तो आप माइनस फोर्टी फाइव एक्स को मैंने लिखा minus nine x minus thirty six x, कोई प्रॉब्लम नहीं है। माइनस नाइन एक्स को आगे या पीछे कहीं पे भी लिख सकते हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अब आगे इन दोनों में एक्स कॉमन है, एक्स कॉमन ले लिया, एक्स स्क्वायर में से एक्स गया तो एक्स बचा, थर्टी सिक्स एक्स में से एक्स गया तो थर्टी सिक्स बचा, negative sign as it is. इनमें माइनस नाइन कॉमन ले लिया तो यहाँ पर एक्स बचा, ठीक है, एक्स बचा, और यहाँ नाइन से जब थ्री ट्वेंटी फोर को डिवाइड करेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा, तो थर्टी सिक्स बचा। इस साइन का कैसे करना है, जब भी नेगेटिव कॉमन लेते हैं जो ये माइनस होता है वो पॉजिटिव बन जाता है, पॉजिटिव बन गया, नाइन तो बाहर गया ना, बट नेगेटिव एक्स की जगह पॉजिटिव एक्स हो गया, और जो पॉजिटिव होता है वो नेगेटिव रह जाता है। और nine into thirty six three twenty four है, तो जब नाइन कॉमन लिया तो थर्टी सिक्स। तो ये साइन चेंजिंग थोड़ा ध्यान रखा करो।
अब इसके बाद x minus nine और x minus thirty six, वही पुराना फर्स्ट वीडियो देखा है तो, तो बहुत ही ईजी आपको लगेगा। जो दो बार आया x minus thirty six उसको एक बार लिख दिया और फिर ये x minus nine लिख दिया इक्वल टू ज़ीरो। अब बेटा पहले फैक्टर को इक्वल टू ज़ीरो रखोगे तो x nine आ जाएगा, दूसरे फैक्टर को इक्वल टू ज़ीरो रखोगे तो x thirty six आ जाएगा। समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं। तो अगर x है नाइन, यानी जॉन के पास अगर नाइन मार्बल्स हैं, तो जो लड़की थी उसके पास 45 माइनस नाइन मार्बल होंगे, यानी 36, करेक्ट। और अगर जॉन के पास 36 मार्बल्स हैं, x 36 है, तो उस लड़की के पास क्या नाम था उस लड़की का, उसका नाम जीवंती था शायद, देख लेते हैं, जीवंती, हाँ जीवंती। तो अगर जॉन के पास 36 मार्बल्स हैं तो जीवंती के पास 45 माइनस थर्टी सिक्स यानी 9 मार्बल्स होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि कोई भी पॉसिबिलिटी है तो शुरुआत में 9 और 36 मार्बल थे, ठीक है बेटा, किसी के भी पास 9, किसी के भी पास 36 हो सकते हैं। सेकंड पार्ट कर लेते हैं जल्दी से, क्या कहते हैं, a cottage industry produces a certain number of toys in a day. एक दिन में कुछ टॉयज बनाते हैं, कितने बनाते हैं वो नहीं दिया, वही एक्स होगा। तो हम कहेंगे let number of toys produced in a day is equal to x, और cost of production of each toy was found to be, अब एक खिलौने की कीमत कितनी है वो बताने वाले हैं, पर सीधा सीधा थोड़ी बताएंगे, फिर मैथ्स का मज़ा ही खत्म हो जाएगा, सीधा सीधा नहीं बताएंगे, घुमा कर बताएंगे। तो कहते हैं कि एक टॉय की कीमत क्या है, 55 minus the number of toys produced. तो कीमत क्या है, 55 माइनस एक्स, क्योंकि क्या कहा 55 में माइनस कर दो कितने टॉयज प्रोड्यूस हुए, तो टॉयज तो एक्स प्रोड्यूस हुए, तो हर टॉय की कीमत 55 माइनस एक्स है। अब इतनी बात समझ आ गई, दिखा भी देते हैं आपको। देखिए ये हो गए नंबर ऑफ टॉयज, और कमाई कितनी है 55 माइनस एक्स, एक टॉय की कॉस्ट, सॉरी कमाई बोला मैंने, कॉस्ट एक टॉय की 55 माइनस एक्स है, ठीक है। आ, छोटी एज में कॉस्ट और कमाई एक ही चीज़ लग सकती है कि भाई जितने की बनाया उतने में बेचा, ऐसा होता नहीं है वैसे, कुछ प्रॉफिट भी तो कमाएगा, इसलिए कमाई कहना गलत है। कॉस्ट 55 माइनस एक्स है, वो ठीक है, ठीक है। अब आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि पर्टिकुलर डे में, किसी पर्टिकुलर डे में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 750 है, टोटल खर्चा 750 रुपी हो गया किसी दिन, तो बताइए कितने टॉय बनाए गए थे। अब सारी की सारी कहानी ये है बेटे कि सपोज कीजिए हम हैं वो प्रोड्यूसर्स, हम बना रहे हैं वो चीज़ें, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताओ, अगर एक टॉय आप दस रुपये का बनाते हैं दस रुपये का एक टॉय बनाते हैं। तो पाँच टॉय के कितनी कॉस्ट आएगी? फिफ्टी रुपीज़, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। और अगर आपने ग्यारह टॉय बनाए तो कितनी कॉस्ट आएगी? Ten into eleven, one hundred ten. कहने का मतलब ये है कि एक टॉय कितने का बनता है और कितने टॉय आपने बनाए वो मल्टीप्लाई करके आपको टोटल कॉस्ट पता चलती है, ठीक है। यहाँ पर भी आपने एक्स टॉय बनाए हैं और कीमत है हर टॉय की फिफ्टी फाइव माइनस एक्स, तो जो कॉस्ट होगा वो आएगा x into fifty five minus x, ठीक है। क्लियर हो गया। तो हमको लिखना क्या है, x into fifty five minus x, और ये कॉस्ट कितना दिया हुआ है, सेवन हंड्रेड फिफ्टी के बराबर। अब सिंप्लीफिकेशन करते हैं। X into fifty five is fifty five x, x into x is x square, ठीक है, इक्वल टू सेवन फिफ्टी। और अब जैसा मैंने कहा था माइनस एक्स स्क्वायर को उठाइए राइट साइड में ले जाइए, क्योंकि हम चाहते हैं वो पॉजिटिव रहे, तो उधर जाके ये बन जाएगा plus x square. Fifty five x को भी उठाइए राइट साइड में ले जाइए, प्लस है तो उधर जाके बन जाएगा माइनस, और उधर पहले से ही सेवन फिफ्टी है, इक्वल टू ज़ीरो। समझ गए। अब हम बनाएंगे फैक्टर सेवन फिफ्टी के, ठीक है। तो सेवन फिफ्टी के फैक्टर बनाने से अच्छा है आप सेवेंटी फाइव के फैक्टर बना के देखिए, ठीक है। सेवेंटी फाइव के फैक्टर, सेवन प्लस फाइव कितना है, ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या थ्री के टेबल में आता है? आता है। तो अगर डिजिट्स का सम थ्री के टेबल में आ रहा हो तो ये थ्री से पक्का पक्का डिवाइड होता है, तो थ्री ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना। फिर फाइव फाइव सा और फिर फाइव वन सा हो गए फैक्टर। तो फैक्टर है three five five seventy five के, सेवेंटी फाइव के फैक्टर है। अगर सेवन हंड्रेड फिफ्टी होता तो इंटू टेन और होना था, तो इंटू टेन और कर देते। ये तरीका है, छोटा सा तरीका है, ठीक है। सेवेंटी फाइव के फैक्टर थ्री फाइव फाइव, और जो सेवन फिफ्टी का जो ज़ीरो था यानी टेन मल्टीप्लाई हो रहा है ना इसमें, वो टेन अलग से, या तो इसको भी टू इंटू फाइव लिख सकते हैं। अब देखिए हमारा जो बी है वो माइनस फिफ्टी फाइव है, क्या कॉम्बिनेशन बनाए कि माइनस फिफ्टी फाइव बन जाए, तो तरीका ये है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड थ्री टेन ज़ा थर्टी, ट्वेंटी फाइव और थर्टी हो गया ना फिफ्टी फाइव, यानी फैक्टर है ट्वेंटी फाइव और थर्टी, वो भी नेगेटिव लेना, नेगेटिव इसलिए क्योंकि जो एक्स का कॉफिशिएंट है वो नेगेटिव है, समझे कि नहीं। तो एक्स कॉफिशिएंट अगर पॉजिटिव होता, पॉजिटिव फिफ्टी फाइव होता तो हम कहते हैं ट्वेंटी फाइव प्लस थर्टी ले लो तो प्लस फिफ्टी फाइव बन जाएगा, पर ये नेगेटिव है तो minus twenty five minus thirty लीजिए, ठीक है जी। तो फैक्टर भी बना के देख लिए, सब कुछ हो गया, अब रह गया कॉमन लेना, राइट। तो मैं यहाँ पे आपको कॉमन लेके दिखाता हूँ।
तो इन दो टर्म्स में आप x कॉमन ले सकते हैं, राइट। तो मैंने इनमें x कॉमन ले लिया और रह गया हमारे पास x माइनस ट्वेंटी फाइव, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरीके से इन दोनों में पहले तो नेगेटिव कॉमन लूँगा और फिर थर्टी कॉमन ले लेता हूँ, नेगेटिव थर्टी। तो होगा क्या, होगा ये कि यहाँ पर तो रह जाएगा सिर्फ x, यहाँ पर रह जाएगा सिर्फ x, और थर्टी से सेवन फिफ्टी को, सेवन फिफ्टी को थर्टी से डिवाइड करके देखिए तो आएगा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ रह जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव। तो इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। और मैं तो बच्चों को ये कहता हूँ कि बेटा देखो ये वाला फैक्टर इसी फैक्टर के बराबर आना है, तो फिर क्यों ज़्यादा दिमाग लगाना है, आएगा ही यही, ठीक है कि नहीं है। पर हाँ अभी सीखने की स्टेज है तो ढंग से करिए। Thirty into two, twenty five is seventy, seven hundred fifty, आना ही आना है, ठीक है। अब ये दोनों फैक्टर सेम हो गए, तो एक बार एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव लिख दिया और एक्स माइनस थर्टी भी लिख दिया। इससे एक्स की वैल्यू थर्टी आ जाएगी, इससे एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ जाएगी। तो किसी दिन में बनाए गए टॉयज ट्वेंटी फाइव भी हो सकते हैं, थर्टी भी हो सकते हैं, दो दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है बेटा। तो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करेंगे, फिर समझ नहीं आता है आप लोगों को, ठीक है। अगली वीडियो में अगला क्वेश्चन देखेंगे। Thank you.